Hello my YouTube family, कैसे हैं आप सब, I hope कि आप सब अच्छे होंगे, स्वागत है आपका unboxing खजाना पर आज के वीडियो में हम इस बहुत ही उपयोगी water kettle के बारे में जानेंगे जो की है cello company की, और model इसका WK700 है, जो की 1000 watt की है और ये 0.5 लीटर की है, यानि के आधे लीटर की, तो आज इसी के बारे में हम review करेंगे बने रहे हैं वीडियो में मेरे साथ अंता कैसी ही तमान तरकी, जानकारियां और reviews आपको यहां मिलते रहते हैं आप मुझे Instagram और Facebook पर भी follow कर सकते हैं, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं ये brand cello product है, और black and silver color में है product का नाम cello quick bowl 700 है, और ये stainless steel से बनी है electric kettle और 500 ml की है, इसकी लीट को हम आसानी से खोल सकते हैं और easy cleaning के लिए अच्छा बड़ा मू दिया हुआ है जैसे ही पानी गरम होता है, इसमें auto shoot off function दिया हुआ है इसका grip handle है, जिसे हम आसानी से handle कर सकते हैं यहाँ पर light indicator है, साथ में इसके दो utility travel cup free में आते हैं height में ये 167 mm और breadth में 145 mm है और बहुत ही portable और easy to carry है आप इसे कहीं पर भी traveling के दौरान भी ले जा सकते हैं और students के लिए तो बहुत ही useful है, elderly persons घर में हो तो काफी काम आता है और hostel students, college students के लिए भी बहुत ही useful है अगर आप travel कर रहे हैं या emergency में boiled water चाहिए तो यह आपके बहुत ही काम का है यह अपनी छोटी छोटी जरुट के लिए पानी जहां गरम करना पड़ता है वहाँ उसे use कर सकते है जैसे की चाई या कॉफी के लिए अगर गरम पानी करना हो या simply आपको गुनगुना पानी चाहिए सुबह में पीने के लिए तो आप बहुत ही आसानी से इससे कुछी seconds में पानी को गरम कर सकते हैं बहुत ही portable और easy to carry है इसमें हम दूद या कोई और solution गरम नहीं कर सकते हैं इसमें सिर्फ हमें पानी गरम करना है kettle को हमेशा बंद रखे जब वो empty हो उसका button on नहीं रहना चाहिए kettle को full कर ले पानी से on करने से पहले kettle को साफ करने के लिए आप damp cloth का use कर सकते हैं और पानी गरम करते वक्त इसका lead खुला ना रखे अगर lead खुला रह जाता है तो फिर auto cut off इसका work नहीं करेगा पानी को ज़्यादा full ना करे इसके maximum level तक ही पानी को रखे यहां पर maximum level का mark है और kettle के base और power cord को wash न करे electrical appliances खराब होने का डर रहता है यह दो साल की guarantee के साथ आता है power इसका 1000 watt का है इसमें आपको एक kettle, दो utility travel cup, free user manual और warranty card मिलेगा traveling के लिए यह best है आप इसे कही पर भी easily handle करके ले जा सकते है travel friendly है cleaning की बात की जाए तो बहुत ही आसानी से इसे clean किया जा सकता है बड़ा मू दिया गया है easy to use है, कोई भी इसे आसानी से operate कर सकता है और stainless steel body होने की वज़ा से इसकी durability भी बहुत ही अच्छी है size भी इसका अच्छा है travel purpose के लिए बहुत ही अच्छा है इसमें पानी बहुत ही जल्दी गरम हो जाता है लेकिन एक इसकी खामी है कि इसमें बस हम अपनी बस पानी ही गरम कर सकते है अगर दूद गरम करने जाए तो ये जल जाता है तो इसमें सिफ हम पानी को ही गरम कर सकते है power cord बहुत ही छोटा है लगबग 80 cm का है overall मुझे ये product बहुत अच्छा लगा इसमें एक feature और भी है boil dry protection जिसमें kettle अपने आप ही automatically switch off हो जाता है जब पानी उसमें ना हो या फिर पानी पूरी तरह से गरम हो गया हो इसका ये feature इसे उप्योगी और save बनाता है heating operation के वक्त इसमें light indicator भी है जो की base में है और ये on off होता है जब पानी boil हो जाए तो आपको तुरंट पता चल जाता है पानी boil हो गया है अगर light switch off हो जाए तो अगर आप travel कर रहे हैं या emergency में boiled water चाहिए या students हैं तो ये आपके बहुत ही काम का है तो आशा करती हूं आपको ये review कुछ काम आएगा और आपको helpful होगा आशा है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करे शेर करे और सब्सक्राइब जरू करे मेरे चानल को और notification bell को ओन कर पॉल पर क्लिक कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो का notification जल से जल आपको मिले तो फिर मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो में तब तक के लिए बाई